बॉलिवुड फिल्म जुदाई का एक गाना काफे हिट साबित हुआ था और इस गाने के शब्द उथे शादी करके फस गया यार अच्छा खासा था कुवारा बाद में शादी करके फस गया यार नाम से एक फिल्म भी बॉलिवुड में बनी और ये फिल्म सल्मान खान और सिल्पा सेटी जैसे सितारों से सजी हुई थी मगर अब देखिए भोजपुरी में भी इसी नाम पर बन रही है एक फिल्म जो जल्द ही दर्शकों के सामने आने वाली है भोजपुरी फिल्म शादी करके फस गया यार में अभिनेता अदित्य ओजा मुख्य भूमिका निभा रहे हैं वैसे आपको शायद ये बात ना पता हो कि पहले इस फिल्म का नाम गरम मसाला रखा गया था लेकिन अब इस फिल्म का नाम शादी करके फस गया यार रख दिया गया है फिल्म का ट्रेलर भी हाली में यूट्यूब पर रिलीस कर दिया गया है ट्रेलर में दिखाया गया है कि अधित्य इस फिल्म में एकडम अलग और अनोखे किर्दार में नजरा रहे हैं ट्रेलर को देखने के बाद यही लगता है कि अधित्य शादी करके बुरी तरह फसे हुए है क्योंकि उनकी पतनी उनको परिशान कर रही है अपनी पतनी से परिशान अदित्य को आखिरकार कहना पड़ता है कि शादी करके फस गया यार चलिए अब आपको बताते हैं कि इस फर्म का निर्मान दिवाली फर्म प्रोडक्शन के बैनर तले हुआ है जबकि फर्म के निर्माता निलेश पांडे और साधना पांडे है अगर इस फर्म के निर्देशक की बात की जाए तो आपको बता दें कि इस फर्म का निर्देशन अजे कुमार जहाने किया है फिलाल अदित्त तनुश्री और निहाश्री के अभिने से सजी इस फिल्म को दर्शक कितना पसंद करते हैं ये देखने वाली बात होगी नेक्स नाइट निव्ज रूम से ममता की रिपोर्ट